नमस्कार, मैं आपके साथ विनीता सचदेवा और आप देख रहे हैं CMN news. विज्ञान के क्षेत्र में समय समय पर नए आविष्कार देखने को मिलते हैं। आज हम बात कर रहे हैं दिल की धड़कन से चलने वाले बिना बैटरी के पेसमेकर की। जी हाँ, वैज्ञानिकों ने एक नया पेसमेकर विकसित किया है। इस बार चीन की सेकेंड मिलिट्री मेडिकल यूनिवर्सिटी और शंघाई जियोटोंग यूनिवर्सिटी ने यह नया पेसमेकर विकसित किया है। आपको बता दें कि यह पेसमेकर दिल की धड़कन से चलने वाली ऊर्जा से चल सकता है। यदि आप सोच रहे हैं कि क्या यह पेसमेकर परीक्षण में सफल हुआ है या हो पाएगा, तो आपको बता दें कि पहले से ही इस पेसमेकर का स्वाइन में सफल परीक्षण हो चुका है। शोधकर्ताओं के अनुसार स्वचालित कार्डिक पेसमेकर बनाने की दिशा में यह अहम कदम रहा है। प्रत्यारोपित होने वाले इस पेसमेकर से आधुनिक चिकित्सा क्षेत्र में बड़ा बदलाव आया है। बात करें अगर पूर्वभूत समय की, तो इस पेसमेकर ने न सिर्फ दिल की धड़कनों को नियंत्रित किया है, बल्कि बहुत सी जिंदगियां भी बचाई हैं। चिकित्सा क्षेत्र में परीक्षण के बाद भी इस परंपरागत पेसमेकर में हालांकि बड़ी खामी यह नजर आई कि इसकी बैटरी 5 साल से 12 साल तक चल पाएगी। इससे सर्जरी के जरिए बदलने की ज़रूरत पड़ती है। साथ ही यह जानना भी ज़रूरी है कि इस तरह की सर्जरी की वजह से संक्रमण और रक्तस्राव समेत कई तरह की समस्याएं भी खड़ी हो सकती हैं। इन्हीं समस्याओं को ध्यान में रखकर चीन की सेकेंड मिलिट्री मेडिकल विश्वविद्यालय और शंघाई जियोटोंग विश्वविद्यालय ने यह आविष्कार किया है। ऐसे ही ज्ञान और विज्ञान की खबरें जानने के लिए देखते रहिए CMN news.